हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel. I hope आप सब लोग ठीक हैं। आज की वीडियो में रेसिपी है ये मज़ेदार और चटपटे chapli kebab बनाने की। बकरीद स्पेशल रेसिपी है जिसको आप आने वाली ईद पर बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल स्टेप्स और बहुत ही लिमिटेड इंग्रेडिएंट्स के साथ ये मज़ेदार कबाब बनके तैयार हो जाते हैं। तो चलिए इस आसान और मज़ेदार सी रेसिपी को जल्दी से शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए कबाब बनाने के लिए हमें सबसे पहले ऑब्वियसली चाहिए होगा कीमा। तो मैंने यहाँ पर लिया है आधा किलो मटन कीमा और 500 ग्राम कीमे में मैंने लिया है 100 ग्राम फ़ैट। तो यहाँ पे जो है ये टोटल 600 ग्राम कीमा है और इसको मैंने वॉश करके बिल्कुल ड्राई कर लिया था, इसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर देखिए मैंने ये जो कीमा है ये मशीन से निकलवा कर ही शॉप से लिया है, तो ये काफ़ी बारीक है, इसको अब मैं इसमें डायरेक्टली यूज़ करूँगी। वॉश करके अच्छे से इसका सारा पानी बिल्कुल ड्रेन कर दें और उसके बाद ही हम इसमें कुछ स्पाइसेस डालेंगे। सबसे पहले इसमें जाएगा दो tablespoon ginger garlic paste और उसके बाद मैं इसमें डालूंगी थोड़े से ड्राई स्पाइसेस। तो देखिए यहाँ पर मैंने लिए हैं एक टेबलस्पून भरकर कुटी लाल मिर्च, उसके बाद मैंने लिया है एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच मैंने लिया है काली मिर्च पाउडर, एक टीस्पून लिया मैंने आमचूर पाउडर और ये लास्ट में मैंने एक टीस्पून लिया है भुने हुए ज़ीरे का पाउडर। ये सारी चीज़ों को हम इसमें मिला देंगे। ट्रेडिशनली इसमें अनारदाना डलता है, लेकिन वो उसका टेस्ट हम लोग को ज़्यादा पसंद नहीं आता मेरी फैमिली में और मुझे, और वो बहुत इजीली मिलता भी नहीं है, तो उसका सब्सटीट्यूट मैंने यहाँ पर आमचूर पाउडर डाला है। इन सब चीज़ों को खूब अच्छे से हम यहाँ पे मिक्स कर देंगे। और अगर आपने ये बात नोटिस करी हो तो मैंने यहाँ पर नमक अभी ऐड नहीं किया है, क्योंकि ये सारा मसाला लगाने के बाद हमें इस मीट को थोड़ी देर के लिए मैरिनेट करके रखना है, लगभग आधा घंटा। और अगर हम इसी पॉइंट पे इसमें सॉल्ट ऐड कर देते हैं तो वो बहुत ही पानी छोड़ देता है, जो कि हमारे कबाब बनने में बहुत प्रॉब्लम करेगा। इन सब चीज़ों को खूब अच्छे से इस तरह से मिक्स कर दें, खूब अच्छे से यहाँ पर हाथ से ऐसे मिक्स कर दीजिएगा। और इसके बाद हम इसको कवर करके आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। फ्रीज़र में आपको नहीं रखना है, फ्रिज में रखिएगा। और अगर आप आधे घंटे से ज़्यादा छोड़ सकते हैं तो वो और भी अच्छा है। तो यहाँ पर देखिए आधा घंटा फ्रिज में रखने के बाद मैंने इसको निकाल लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे बाकी के इंग्रेडिएंट। उसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं दो बड़े साइज़ के टमाटर बारीक कटे हुए। टमाटर को काटने से पहले सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपने उसका सीड निकाल देना है। ये डी सीडेड टमाटर हैं, आप इसमें बिल्कुल भी इसका जो जूस होता है या जो उसके सीड्स होते हैं वो नहीं ऐड कीजिएगा। साथ ही मैंने इसमें लिया है एक बड़े साइज़ का प्याज बारीक काट के और दस बारह मैंने लिए है हरी मिर्च बारीक काट कर। उसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन टेबलस्पून भुना हुआ बेसन। बस उसको मैंने ड्राई एक पैन में डाल के कुछ मिनट्स के लिए रोस्ट कर लिया था। जब वो ठंडा हो गया तो उसमें शामिल कर दिया।
और अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो मैं यहाँ पर डालूंगी दो टीस्पून नमक। नमक हमने पहले नहीं डाला था तो अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे। फाइनली इसमें जाएगा एक बड़े साइज़ का अंडा, उसको भी हम इसमें तोड़ देंगे। और बस अब आपने इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है जब तक आप देखें कि ये जो कीमा है सारे इंग्रेडिएंट के साथ खूब मिक्स हो गया है और प्रॉपरली शेप होल्ड कर रहा है। तो देखिए, अगर आपके मीट में जो मॉइस्चर ज़्यादा होगा या फिर आप टमाटर का पानी नहीं निकालेंगे और उसको बीज के साथ ही डाल देंगे तो यहाँ पर वो बहुत ज़्यादा वाटरी हो जाएगा और फिर आपको कबाब संभालना और तलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। यहाँ पर खूब अच्छे से इसको इस तरह से मिक्स करेंगे और बस यहाँ पर ये एकदम रेडी है अब कबाब्स बनाने के लिए। कबाब का साइज़ आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग छोटा बड़ा जैसे चाहे रख दें। पहले इस तरह से उसको हम इकसार करेंगे दोनों हाथों की हेल्प से और अब ऐसे दबा कर और साइड से उसको इवन कर कर कबाब की शेप हम ले लेंगे। तो ये हो गया तैयार। अच्छा, यहाँ पर एक बात मैं आपको ज़रूर बता दूं कि आप पहले से बहुत सारे कबाब बना के नहीं रख लीजिएगा कि हम एक साथ ही फ्राई कर देंगे, वो इजी नहीं होता जब उसको हम उठाएंगे और वो नॉर्मली टूट ही जाता है। तो बस साथ साथ बनाएं और दूसरी तरफ अपने पैन को रख दें जिसमें मैंने डाला है तीन टेबलस्पून ऑयल और ये खूब अच्छे से गर्म है, मीडियम फ्लेम पर है और खूब अच्छे से पैन और ऑयल गर्म है। एक साथ ही जैसे ही कबाब बनाएं फ़ौरन इसको हम इसमें रख देंगे। तो अभी इनिशियली एक मिनट के लिए हम इसको हाई फ्लेम पर रखेंगे ताकि ये जो शेप है वो होल्ड कर ले और ये बिखरे ना। तो यहाँ पर अभी इसको बिल्कुल टच नहीं करना है और फ्लेम को हाई रखेंगे एक मिनट के लिए शुरू के। वैसे ट्रेडिशनली तो ये कबाब देसी घी में बनते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर नॉर्मल रिफाइंड ऑयल ही यूज़ करा है। आप चाहें तो आप देसी घी भी यूज़ कर लें, उससे इसका टेस्ट और भी दुगना हो जाएगा। तो बस यहाँ पर मैं दूसरा कबाब भी शामिल कर रही हूँ। जितना बड़ा आपका पैन है उसके अकॉर्डिंग आप इसमें प्लेस कर दें और इसको हम फ्राई कर लें। बिल्कुल टच नहीं करना है आपको। एक मिनट जब हो जाए हाई फ्लेम पर तो हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और करीबन चार मिनट तक एक साइड से पकने देंगे। तो इसको फ्राई करने में आपको थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि हमने जिसमें मीट लिया है वो बिल्कुल कच्चा है, उसको पूरा आपको कुक करना है। लेकिन बार बार इसको अलट पलट करने से ये टूट जाएगा। तो बस कुछ नहीं करिएगा, अब फ्लेम को मीडियम कर दें और इसे चार मिनट एक साइड से पकने दें। तो मीडियम फ्लेम पर अब ऑलमोस्ट चार मिनट हो चुके हैं। एक मिनट हाई फ्लेम पर, चार मिनट मीडियम फ्लेम पर, टोटल पाँच मिनट। इसके बाद इस तरह से हल्के से हम इसको पलटेंगे और ये देखिए क्या ज़बरदस्त कलर आ रहा है और बहुत ही अच्छे से उस साइड पे पक चुका है। अब अगेन हमें मीडियम फ्लेम रखनी है और अनदर चार मिनट के लिए इस साइड से इन कबाब्स को पकाना है।
इसको भी पलट देंगे। इसको पलटने के बाद ऐसे हल्के से आप दबा दीजिएगा। उससे ये होता है कि अगर अंदर थोड़ा सा भी कच्चापन होगा वो इस तरह दबाने से अच्छे से कुक हो जाएगा। वैसे तो इतने टाइम में जितना मैं आपको बता रही हूँ और इतनी हीट में ये बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहेंगे, एकदम परफेक्टली फ्राई होंगे। हल्के हल्के से इस तरह से उसको दबा दें। इस पूरे प्रोसेस में मैंने फ्लेम को मीडियम ही रखा है, न लो किया है ना हाई किया है। इस साइड से भी इसको हमने चार पाँच मिनट तक कुक करना है। तो ये देखिए दोनों तरफ से ही खूब अच्छे से अब कुक हो गया है, ऑलमोस्ट रेडी है। थोड़ा सा बस मैं और करूँगी ताकि इसका जो कलर है वो इवन हो जाए। और बस देखिए यहाँ पर ये हमारा मज़ेदार chapli kebab बनकर रेडी है। एकदम से ये कुक हो चुका है पूरी तरह से। अब हम इसको निकाल लेंगे और गर्मा गर्म इसको सर्व करेंगे। तो आपने देखा कितना सिंपल स्टेप्स हैं इसके, कुछ भी नहीं आपको करना है, बस सब चीज़ों को मिक्स करें और फ्राई कर दें। लेकिन ट्रस्ट मी इसके रिजल्ट बहुत अच्छे होते हैं। इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ईद पर आपके घर या आपके घर में आने वाले गेस्ट हर किसी को ये बहुत पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिले और कोई भी वीडियो मिस ना हो। इंशाल्लाह जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। Till then good bye and take care.